कि सबसे पहला सवाल तो इंडिया गटबंधन में चल क्या रहा है पर अपको पता है क्या कि शीव सेना एक नसिड़े जी की जो शी शिव सेना है इसको मैं नकली शीव सेना कहता हूं उसको बी जैपी कितनी सीटें देने वाली काउ Johann आपको पता है कि बीजेपी अपने बाखी एंडिये पार्टनर्स को कितनी सीटे देने वाली है, नहीं मालूँ है, इंडिया कट बंदन ने आम आतनी पार्टी के साथ कितनी सीटों पे हम सुनाव लड़ रहे हैं, वो आपको मालूम है, उत्तर प्रदेश में जो सीट नहीं है, अगर देश की राजनीती में सब कुछ ठीक होता, तो हम सब को एक होने की ज़ुरत नहीं होता है, लेकिन ये आवश्यक हुआ कि हम मिलकर लड़ें, क्योंकि देश की राजनीती आज इस मुकाम पर खड़ी है, जहां अगर आज हम नहीं मिले, तो ये लोग सब हमे माफ नहीं करेंगे. जब मोटा मोटी सीट का पड़वारा मीडिया में चप्चा में आ गया, उसी दिन से अर्वन केजरिवार जी को धंकियानी शुरू हो जाती है, कि आप एटी से नहीं अब CBI से अरेस्ट करेंगे, मुझे क्रेडिट नहीं चाहिए, ये उम्मीद जरूर है भाजपा की, ये बुरा लग रहा था मुझे उन्हें देख कर, टीवी पर देख रहा था, मूँ सुखा हुआ था, अरे अगर प्रधान मंत्री को इथना आतु विश्वास है चारसो पार का, तो ये मूँ क्यों सुखा हुआ है, ये हलक क्यों सुखा हुआ है, ये तोड़ फोर की क्यों पूछ रहे हैं, सवाल, it almost seems, कि जिसके विधायक जा रहे हैं, उसकी गलती है, सवाल तो भारतिये जनता पार्टी से पूछिए, विधायक क्यों खरीद रहे हैं, करोडों रुपे क्यों लगा रहे हैं, EDCBI को दूसरी पार्टी के पीछे क्यों छोड़ रहे हैं, इंडिया कड़ बंदन के हर पार्टी के हर नेता के पीछे, अपनी EDCBI क्यों छोड़ दी है, और जब विपक्ष के नेता आपकी पार्टी में आ जाते हैं, तो क्यों CBI EDC के केस बंद हो जाते हैं, क्यों जगन भुजबल की फाइल गायब हो जाती है, क्यों अजीत पवार का केस जाते हैं, दराने धंकाने का काम भारती है, जनता पार्टी कर रहे हैं, हमने ये सवाल आज दिन भर पूछा, BJP के कई नेताओं से पूछा, के इंद्रिय मंत्रियों से पूछा, हमने पूछा कि आखिर वो कौन सा मैगनेट है, जो BJP की तरफ लोग चले आते हैं, और क्या अबेश आले, जो चले आ रहे हैं, और वो चाहते हैं, राश्न निर्मार में अपना योग दान है, आप इस बात में विश्वास करते हैं, मैं ये जानना चाहती हूं, कि ऐसा क्या मैगनेट है, जो एक पार्टी से विधायक जीत के आते हैं, दूसरी में चले जाते हैं, करन सालसा जीत के आ जाते हैं, उनको अगर चार सो पार करने का इतना कॉंफिडेंस है, तो क्यों सारे विपक्षी नेता हो के पीछे एडी छोड़ी हूई है, सही बगड़े हैं, साथ दिन के लिए एडी हमें देदी, मोदी जी आ जाएंगे, हमारे पास लिख ली जी आ जाएं हमारे विटे लिए, में देदी के चार दिन के लिए, सफ दिन के लिए, दिन के लिए, तो देखे कौन आ जाए अब आयन ळाईन लाइंट पिछले 10 साल देखे जाईए आगे वाले 10 साल हम क्या करते हैं जल्दी फोकस करो आप लोगों को सिखा देंगे कि लोगतांत्रिक प्रक्रिया के तहत चल कर भी राजनितिं की जासे लेकिन हां इन लोगों को अपने किये कि सजा मिलेगी और बराबर मिलेगी ना केवल अधिका करना जरूरी है आएम सारी बाबू रोज चार चार बार कपड़े बदलते हैं अरे साब आपको प्रदान मंत्री बनाये कुछ करिये ना पैंतालिस साल का बेरोजगारी का रेकॉर्ड टूटा है चार सो रुपे का सिलिंडर ग्यारा सो में बिक रहा है साथ रुपे का पेट कि बताइए कैसे दिखता है तो माल नहीं पैकेज नहीं हर बार नया नारा लाकर देंगे और हमें और आपको नारों में बिजी रखेंगे भावनाओं में बिजी रखेंगे किसी को गुस्ता दिलवाएंगे किसी को दुख पैदा करेंगे किसी के अंदर नफरत पैदा करें कि यह काम है प्रधानमंत्री का कि इसलिए आपको सरकार में बनाया था हमें आपस में लड़वाते रहिए और आप सत्ता भुगते रहिए कपड़े बदलते रहिए ऐसे होता है ऐसे देश चलाये जाता है